हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं स्वाति और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। नमस्कार, आज मैं आप लोगों के लिए श्रुतिलेख का वीडियो लेकर आई हूं और ये कक्षा 9 और 10 के बच्चों के लिए है। तो जल्दी से कॉपी और पेन लेकर रेडी हो जाएं। जैसे मैं बोलूँगी वैसे ही आपको लिखना है और मेरी दी गई स्लाइड से अपनी गलतियों को चेक करके इमला की वीडियो ख़त्म होने के बाद में उसको कम से कम 10-10 बार हर गलत शब्द को लिखना है, उसकी प्रैक्टिस करनी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे बने हुए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके अभी चैनल को सब्सक्राइब करिए और पास ही बने बेल आइकन को भी प्रेस करिए, सिलेक्ट फॉर ऑल करिए, ताकि फ्यूचर में अपलोड होने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल जाया करें। चलिए लिखना शुरू करिए। कबीर ने कबीर ने समाज में रहकर कबीर ने समाज में रहकर समाज का समाज का बड़े समीप से बड़े समीप से निरीक्षण किया निरीक्षण किया। समाज में फैले समाज में फैले बाह्य आडंबर समाज में फैले बाह्य आडंबर भेदभाव भेदभाव सांप्रदायिकता आदि सांप्रदायिकता आदि का उन्होंने का उन्होंने पुष्ट प्रमाण लेकर पुष्ट प्रमाण लेकर ऐसा दृढ़ विरोध किया ऐसा दृढ़ विरोध किया कि कि किसी की किसी की हिम्मत नहीं हुई, किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उनके जो उनके अकाट्य तर्कों को, जो उनके अकाट्य तर्कों को काट सके। कबीर ने समाज में रहकर समाज का बड़े समीप से निरीक्षण किया। समाज में फैले बाह्य आडंबर, भेदभाव, सांप्रदायिकता आदि का उन्होंने पुष्ट प्रमाण लेकर ऐसा दृढ़ विरोध किया कि किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उनके अकाट्य तर्कों को काट सके। कबीर का कबीर का व्यक्तित्व, कबीर का व्यक्तित्व इतना ऊंचा था, कबीर का व्यक्तित्व इतना ऊंचा था कि कि उनके सामने, कि उनके सामने टिक सकने की, टिक सकने की हिम्मत किसी में नहीं थी, किसी में नहीं थी। इस प्रकार उन्होंने, इस प्रकार उन्होंने समाज तथा धर्म, समाज तथा धर्म की बुराइयों को, की बुराइयों को निकाल निकाल कर सबके सामने रखा, सबके सामने रखा। ऊंचा नाम रखकर, ऊंचा नाम रखकर संसार को, संसार को ठगने वालों के, संसार को ठगने वालों के नकली चेहरों को, नकली चेहरों को सबको दिखाया, सबको दिखाया।
कबीर का व्यक्तित्व इतना ऊंचा था कि उनके सामने टिक सकने की हिम्मत किसी में नहीं थी। इस प्रकार उन्होंने समाज तथा धर्म की बुराइयों को निकाल निकाल कर सबके सामने रखा, ऊंचा नाम रखकर संसार को ठगने वालों के नकली चेहरों को सबको दिखाया। दीन दलितों को, दीन दलितों को ऊपर उठने का, ऊपर उठने का उपदेश देकर, उपदेश देकर अपने व्यक्तित्व को, अपने व्यक्तित्व को सुधार कर सबके सामने, सबके सामने एक महान आदर्श, एक महान आदर्श प्रस्तुत कर, महान आदर्श प्रस्तुत कर सिद्धांतों का निरूपण किया, सिद्धांतों का निरूपण किया। दीन दलितों को ऊपर उठने का उपदेश देकर अपने व्यक्तित्व को सुधार कर सबके सामने एक महान आदर्श प्रस्तुत कर सिद्धांतों का निरूपण किया। कर्म, सेवा, कर्म, सेवा, अहिंसा तथा तथा निर्गुण मार्ग का प्रसार किया, निर्गुण मार्ग का प्रसार किया। कर्मकांड तथा कर्मकांड तथा मूर्ति पूजा का मूर्ति पूजा का विरोध किया, अपनी साखियों अपनी साखियों, रमैनियों तथा शब्दों तथा शब्दों को बोलचाल की भाषा में, बोलचाल की भाषा में रचकर सबके सामने सबके सामने एक विशाल एक विशाल ज्ञान मार्ग खोला, ज्ञान मार्ग खोला। कर्म, सेवा, अहिंसा तथा निर्गुण मार्ग का प्रसार किया, कर्मकांड तथा मूर्ति पूजा का विरोध किया, अपनी साखियों, रमैनियों तथा शब्दों को बोलचाल की भाषा में रचकर सबके सामने एक विशाल ज्ञान मार्ग खोला। तो कैसा लगा आज का वीडियो? अगर पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए। ऐसे ही और वीडियोस लाती रहूँगी मैं आप लोगों के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।